नवश्कार आप देख रहे हैं नव भारत टाइम्स ओल्लाइन और मैं हूँ आपके साथ कुलभूश अंडास देव लोगसरवा चुनाव 2024 को लेकर के सरगर्मी अब बढ़ गई है सभी पार्टियां अपनी अपनी सियासी पारियां चलने लगी है वहीं चुनावो सरवेले भारती जनता पार्टी ने अपने तरकश से एक तीर चल दिया है जिससे उत्तरप्रदेश और बिहार की सियासत गरबा गई है दरसल बीजेपी, यूपी और बिहार में अखिलेश और लालू यादो की सियासी गड़ित बिगाड़ने के लिए एमपी के नए मुखिया मोहन यादो को बिहार के दो दिवसिये दोरे पर भीज रही है बियार जे यादो को साधने की बीजेपी की ये रणनिती ना सिर्फ बिहार बलकि यूपी तन भी पहुचेगी फिलाल यादो के वोट से सरकार की दशा और दिशा तै होने वाले राज्यों में मदप्रदेश की मुखवंतरी मुखन यादो के पहुचने से सियासी तपिश अबबर चुनी है बीजेपी के रणनिती कारों का ये मानना है कि जल्दी मुखन यादो यूपी में भी पहुचेंगे और यूपी भाजपा की ओर से मुखन यादो को पश्शी मुत्तर प्रदेश में आने के लिए प्रस्ता तयार कर आला कमान से साज़ा किया गया है वहीं यूपी और बिहार में मोहन यादो के आने को लेकर समाजवादी पार्टी के निताओ का ये मानना है कि उनके आने से उनकी पार्टी से जुड़े लोगों पर कोई खासा असर नहीं पड़ेगा यूपी और बिहार में सियासी नजरिये से सरकार बनाने में महत्पुट भूंका निभाने के तौर पर यादों को देखा जाता है बिहार में जहां 14 फीजदी करीब यादों है वहीं उत्तर प्रदेश में इनकी संक्या 10 फीजदी के करीब है और इसी जातिगत और सियासी आकड़ों को नजर में रखते हुए भाजपा ने मुखबंतरी मोहन यादो को बिहार से सियासी समीकरण साधरे की कमान सौपी है मोहन यादो 18 और 19 जन्वरी को बिहार के दौरे पर रहेंगे जानकारी के मुताबिक इस दौरान वाक क्रेशन चेतना मंच की ओर से कारकम में शिर्कत करेंगे और क्रेशन चेतना मंच के सहसचीव रहे दीपक यादो ये कहते हैं कि इस कारकम में यादो समुदाय से जोड़े सभी लोग शिर्कत करने पहुँच रहे है उन्होंने बताया कि यदुवंशियों को जोडने के लिहाज से ये एक गैर राजनेतिक कारकम किया जा रहा है हलाकि सियासी गल्यारों में चर्चा तो इसी बात की है कि ऐसे ही कारकरमों के माधम से फी शुरुवात होती है बिहार के यादों को जोडने की कहने को गहर राजनीती हो लेकिन जब कोई राजनीती शक्स पहुचता है इस तरह के कारक्रमों में तो वो राजनीतिक होई जाता है जिस तरीके से अगले हफते MPK सियम मोहन यादो की बिहार पहुचने की प्लानिंग है ठीक उसी कुछ दिनों बाद UP में भी उनकी एंट्री होगी जन्ता पाटी से जुड़े राजनीती कारों का ये मानना है कि यादो समाज और अनसभी पिछड़ी दलो के लिए उनकी पाटी लगातार काम कर रही है पिछड़ो और यादो की नुमाइंदगी करने के लिए उनके जनप्रतनिदी BJP है BJP में है यादो के नेता के तौर पर केंदरी मंतरी भूपेंदरी यादो भाज़पा में पड़े पत पर है और इसके अलावा उत्तर प्रदेश में योगी कैबनेट में भी BJP ने यादो को मंतरी बनाया है इसके लावा लोगसभा, राजसभा और विधान परिशत जिला पंचायत में भी भाज़पा की ओर से यादो को अपने समुधाय का प्रतनिदित करने का मौका मिला है बीजेपी से जुड़े रणिती कारों का ये मानना है कि बिहार के बाद यूपी में भी मौन यादो की सभाय आउजित होंगी और अन्यकार कमों में भी भाज़पा करेंगे इसके लाब आपको बताते हैं कि बीटे कुछ समय से बीजेपी लगातार यादो समुधाय को अपने पक्ष में करने के जोड़ तोड़ प्रयास कर रही है सियासी जानकार तो अब ये कहने लगे हैं कि राजिस्थान, मदब्रदेश और हर्याणा में बहुत हड़ तक यादोओ को अपने पक्ष में भाज़पा ने कर लिया है उत्तरप्रदेश और बिहार के यादोओ को सादने की बड़ी तयारी की है यादो महासबा के टीडी यादो ये कहते हैं कि भाशपा के संसलिय बोर्ड में दोग प्रमुक यादो नेता शामिल है उत्तर प्रदेश भाजपा ने बिहार के बाद पश्यमी उत्तर प्रदेश में मोहन यादों के कारखमों की योजना बना ली है यूपी बाजबाज जुड़े एक वरिष्ट पदादकारी ये बताते है कि इसके जरीए उन्होंने आला कमान से पश्चमी उत्तर प्रदेश में यादवों के कारकलबों की शुरुआत करने की बात कही है। प्रदेश के लोगों पर कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला है। कोई गलत नहीं होगा कहने का कि भारती जंता पार्टी जो है वो उत्तर प्रदेश और बिहार में यादवों को अपने पक्ष में साधने की पुरजोर कोशिश कर रही है। फिलाल अभी के लिए इतना ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहे हैं नभारताइंस के साथ। नमस्कार।